Deepshikha's lifestyle decoration में सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस बेड को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक प्लास्टिक का बॉक्स लिया हुआ है जिसमें बाहर से खाना लाते हैं। अगर आपके पास इस तरह का बॉक्स होता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो I am sure सभी के घर में मिठाई के डिब्बे तो मिल ही जाते हैं। तो आप इसकी जगह मिठाई का डब्बा यूज़ कीजिए और नीचे वाली जो नाप हो उस तरह से आपको पहले एक नाप बनानी है और उसको फिर कार्डबोर्ड को कट कर लेना है। तो पहला ये कार्डबोर्ड उसी का नाप का कट करने के बाद मैंने रख दिया है। अब ये दूसरा रखा हुआ है। तो सेम जो है नाप के आपको इस तरह के चार कार्डबोर्ड को कट करना है। तीन मैंने रख दिए हैं, चौथे कार्डबोर्ड को मैं इस तरह से करने वाली हूँ। सबसे पहले तो मैंने एक फॉर्म शीट ली हुई है जो कि बहुत ही सॉफ्ट होती है, हल्की भी होती है। उसके ऊपर सेम इसी कार्डबोर्ड की नाप को पहले एक निशान बनाएंगे, उसके बाद फिर मैं इसको कट करूँगी। अगर आपके पास फॉर्म शीट नहीं मिलती है तो आप मार्केट से थर्माकोल की शीट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस शीट को मैं इसके ऊपर चिपकाने वाली हूँ। इसको चिपकाने के बाद मैंने एक रुमाल लिया हुआ है जो कि वेलवेट का रुमाल है, बहुत ही सॉफ्ट है और अभी हम तैयार कर रहे हैं उनका गद्दा। तो इसमें अच्छे से इसको चिपका देंगे जिससे कि ये पूरा देखिए एक बेड उनका जो होता है उसका जो गद्दा होता है सॉफ्ट सा बन के तैयार हो गया है। अब वाइट शीट को मैं रैप करने वाली हूँ जो हमने ब्लैक कलर का खाने का बॉक्स लिया था जिससे हमने बेड बनाया हुआ है नीचे, उसमें इसको अच्छे से चिपका दिया है। आप अगर कागज़ को नहीं चिपकाना चाहते हैं तो आप इसकी जगह किसी भी कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो गद्दा बन के तैयार हुआ था उसको इसके ऊपर अच्छे से फिक्स कर देंगे। देखिए पूरी एक बराबर के नाप का ये बन के तैयार हो गया है। बाद में मैंने लिया हुआ है वाइट कलर की ड्राइंग की शीट को, जिसके ऊपर एक मोर के पंख को मैं पहले ड्रॉ कर रही हूँ। तो बहुत ही आसान तरीके से आपका ये मोर का पंख आप बना के तैयार कर लेंगे और देखने में जो इसकी डिज़ाइन है वो बहुत ही यूनिक और सुंदर लगने वाली है। तो आप भी इस बार इस तरह का कुछ जो है ट्राई कीजिए। पेंसिल भी टूट गई है, चलिए ड्रॉ तो हमारा हो गया है। अब इसको कट कर लिया है। तो ये जो मोर पंख हमने ड्रॉ किया हुआ है और जिसकी कटिंग की है, इस तरह के दो से तीन आपको बना के रखने हैं सेम नाप के। और उसके बाद मैं इसको कलर कर रही हूँ डार्क ग्रीन कलर से। पेंट और ब्रश से इसलिए मैं कर रही हूँ जिससे कि एक छोटी छोटी सी जो लाइनिंग होती है पंख में, वो इसका लुक देखिए दिख रहा होगा आपको, क्योंकि ये पूरा एक सा कलर हमें नहीं चाहिए, थोड़ा सा इसमें लाइनिंग चाहिए था। इसलिए आप भी कोशिश कीजिए कि आप इसको पेंट कलर से ही करें। दोनों साइड आपको सभी पंखों को इसी तरह से पहले पेंट करना है। बीच में थोड़ा सा पार्ट आपको छोड़ना है, जो हमने राउंड शेप दिया है और जो डंडी का है इसको आपको छोड़ देना है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ स्केच कलर का।
क्योंकि हमें जो साइड की जो पत्तियों का जो लुक चाहिए था वो थोड़ा सा लाइनिंग लाइनिंग वाला चाहिए था, जिसके लिए मैंने ब्रश का यूज़ किया था। अब बहुत ही आसान से आप इसको कलर कर सकते हैं। और जैसा कि हम मोर पंख को कलर कर रहे हैं तो सारे खिलते हुए कलर ही हम इसमें फिल करेंगे। जैसे कि मोर पंख में होते हैं, नारंगी होता है और आसमानी कलर होता है, पीला रंग होता है, डार्क नीला होता है, रेड कलर होता है। तो इसी तरह के जो खिलते हुए ब्राइट कलर्स होते हैं उनके कॉम्बिनेशन से ही इस पूरे मोर पंख को हम पहले कलर करेंगे। और उसके बाद जो बीच में इसमें एक लाइनिंग आपको दिख रही है डंडी में, इसको फिल करूँगी मैं गोल्डन कलर से। तो फिर से ही मैंने पेंट कलर का यूज़ किया हुआ है। और इसको फिल करने के बाद सारी आउटलाइन जो पत्तियों की है उसको भी गोल्डन कलर से ही कलर करूँगी। अब मैंने ली हुई है ग्लिटर की शीट वाइट कलर की। उसके बाद एक कटोरी का शेप लेना है, तो आधी कटोरी का ही मैंने लिया हुआ है और इसको कट किया हुआ है। एक छोटी से कटिंग ली है और एक बड़ी कटिंग होगी। तो इसको पहले हम कट करके फिर आपको दिखा देते हैं तो आपको अच्छे से समझ आएगा। तो ये छोटा सा आकार है और दूसरा बड़ा सा है। तो जो बड़ा वाला हमने कटिंग ली हुई थी उसको हम उनके सिरहाने पे चिपकाएंगे इस कटिंग को, क्योंकि जो बेड होता है, बेड का जो सिरहाना होता है वो हमेशा ऊंचा होता है और जो पैर की तरफ होता है वो हमेशा थोड़ा सा नीचा होता है। तो ये जो छोटी वाली कटिंग है इसको बेड की नीचे किनारी से मिला के ही आपको चिपकाना होगा। ये ऊंचा चिपक गया है, इसको थोड़ा सा भी मैं नीचा करूँगी, ये गलत चिपक गया है। हाँ देखिए अब ये कंप्लीट हो गया है। तो इस तरह से नीचे से ही इसको चिपकाना है आपको। तो ये हमारा बेड ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। अब हमने जो मोर पंख बना के तैयार किए हुए हैं, अब इन मोर पंख को, दो मोर पंख को जो है इसके सिरहाने पे हम चिपकाएंगे, जो कि इस तरह से आपको पहले रखना है इसके ऊपर और इसको चिपकाना है। अरे भाई गिरो नहीं, ये मैं आपको दिखा रही थी कि, कि इस तरह से आप चिपका सकते हैं, लेकिन ये जब तक आप इनको चिपकाएंगे नहीं ये वहाँ रुकने वाले नहीं है। तो चलिए हम इनको पहले सीधे सीधे चिपकाते हैं। तो देखिए ये मैं आप चिपका रही हूँ, तो ये एक साइड का पूरा अच्छे से इसमें चिपक गया है। सेम अपोजिट डायरेक्शन में भी आपको इसी तरह से चिपकाना है। तो सिरहाना हमारा बनके तैयार हो गया है। और जो सेम इसी तरह की एक और मोर पंख को मैंने बनाया हुआ है वो नीचे की साइड में इसको इस तरह से आपको चिपका देना है। उसके बाद मैंने कुछ पेपर की कटिंग्स की हुई थी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के, सारी पेपर कटिंग से इस छोटे छोटे मोर पंख को मैंने बनाया हुआ है। तो दो उस साइड चिपकाए हुए हैं और दो इस साइड चिपकाए हुए हैं। तो चारों तरफ से ये मोर पंख से बना हुआ एक बेड है laddoo gopal का, जो हमने बना के तैयार कर लिया है और देखने में ये बेहद ही खूबसूरत लग रहा है।
और बहुत ही आसान तरीके से और बिना किसी खर्चे के बहुत ही सुंदर और खूबसूरत सा एक जो बेड है laddoo gopal के लिए बना के हमने घर में ही तैयार कर लिया है। बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, हज़ारों रुपए, हज़ार रुपए या पाँच सौ रुपये खर्च करने की ज़रूरत ही नहीं है जब हम घर बैठे ही इतना खूबसूरत बेड अपने laddoo gopal के लिए बना सकते हैं। अगर आपको ये बेड अच्छा लगा है तो बेशक आप लाइक मत कीजिए, बट comment Box में ज़रूर लिखिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे या जय श्री श्याम, जो भी आप बोलते हैं। और मुझे उम्मीद है कि इस बार इस वीडियो को देख के आप भी अपने laddoo gopal के लिए इस तरह का बेड बनाने वाले हैं और जो कि उनको भी बहुत अच्छा लगेगा और आपके मंदिर में भी बहुत ही खूबसूरती से ये बहुत ही सुंदर दिखेगा। अगर आपको मेरे आइडियाज़ अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए, नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। Thanks for watching. आगे आने वाली वीडियोस को देखना मत भूलिएगा। राधे राधे।